बागपत आए भाई मिद्रे यहां पर लोग को गन्य बुगतान का क्या यहां पर विवस्ता वरीन की बिजली की क्या समझे हैं क्योंकि बागपत ऐसा जिला है कि जो पूरे परदेश में बिजली के सबसे जादे रेट देता है अगले साल रहे हैं इसकी बिजली है आगले साल इसके पैसे भी लगें तो तीन साल की खेती होगी उसकर पैस तीन साल पूमाला होगी दुनिया में होता हो भी नहीं किसान घटे में एक बड़े आंदोलन की देश में फिर जोड़त है सरकारे बातचीत करने को तयार नहीं है कि समझोते जो दिल्ली का समझोत्ता हुआ वो भी ओनलाइन समझोत्ता सरकार नहीं करें उसको भी मान नहीं रही हुआ कि मोचे MSP का सवाल हो या NGT के नाम पर ट्रेक्टर तूड़े जा रहे हैं उसका सवाल हो हमने यह कहा कि NGT में एक बार विचार होना चाहिए हमको भी तो बठालो में जज़ की गाड़ी दस साल में पचास साथ हजार किलोमेटर चले हैं डाक्टर की सतर सासिर नप्पाहजा किलोमेटर चलती है तो दस साल में और किसान का ट्रेक्टर जज़ की गाड़ी डाक्टर की गाड़ी एक के ट्रेगरी बाती है लेकिन यह कि दस साल का वकर दिया कि कंपन्यूं को फायदा कैसे होगा तो देश मना चल रहा है हम को मुट्ट है अगर सरकारे कोई फैसला गलत देगी आम उसका ग्रोथ करेंगा तो जैसा किसान आंदोल में कुछ मांगे मालीथी कुछ अध्यूरी देगी तीवे अभी तक पूरी नहीं की तो बिजली अमेंटमेंट मेंट बिल पे बातचीत हुई थी कि पेजली पे कोई भी होगा तो आप बातचीत करोगी को लेगी कमी दिखागा अब धीरे-धीरे करके रेट बढ़ाने का पूरा इनका चल रहा है कि दूद के प्रोडेक्ट वार्स आएंगे इसलिए पूंसे पस्तु धन को बर्बाद करने की बड़ी साजिस है कि सीड़ बिल है फस्तों के रेट हैं एमस्पी हैं ती जो सारे लेकिन किसानों के दाम नहीं है कि संगठन के कुछ लोग से विचारदार से बिन थे उनको निकाले अपने अपना काम करो वे भी किसान संगठन नाम इसी नाम से बना है अपना काम करें चबाँ बहुत समस्ำ करना चाहिए वह संगठन देश में साथे पांसों किसान संगठन सrekध मोरचे में हैं तो अला काम करें तो जो भी संगठन में क्यां शीमित से बनी संगठन करना है क्यां कुछ पयाद्ध कि सान को मिल सकता था कि निरियाता नहीं करेंगे देश्ट पहला मोपा था किसान नियाद करना हमारे पास में खाद्रान का भंडानन है जो मोटा अनाज है वह हमारे पास में है क्यों पर ठीक रेट में देख बेजना चाहिए इसान ओर जाते उत्सा के साथ में देश्ट में हो अनुफबादन करें